नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने I technology channel पर। दोस्तों, मोदी सरकार के द्वारा बहुत अच्छे कदम उठाए जा रहे हैं और जो चाइना के ऐप थे उसको बंद करके इतना अच्छा काम किया है कि उनके लिए ये गाना तो ज़रूर बनता है। दोस्तों, टिकटॉक बैन होने पर आपके क्या विचार है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, जितने आसमान में सितारे नहीं है उससे कई ज़्यादा टिकटॉक पर स्टार बने हुए हैं। दोस्तों, बहुत सारे यूज़र्स उसका गलत इस्तेमाल करते हैं और क्राइम जैसे चीज़ों को बढ़ावा देते हैं जो बिल्कुल गलत है। और टिकटॉक ने हमारे नवयुवकों को बुरी तरीके से प्रभावित किया है। वो अपनी पढ़ाई को छोड़कर पूरे समय टिकटॉक पर अपना समय देते हैं, अर्थात अपना समय ख़राब करते हैं। तो दोस्तों, ये टिकटॉक को बंद किया है सरकार ने, तो इसके निर्णय से मैं तो बहुत खुश हूँ। चलो दोस्तों, इसके बारे में कुछ और आपको नई चीज़ बताता हूँ। दोस्तों, भारत चीन तनाव के बीच सरकार ने टिकटॉक समेत उनसठ मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है। इस सूची में टिकटॉक और यूसी ब्राउज़र जैसे बड़े बड़े ऐप शामिल है। लद्दाख में चीन के साथ जारी तनातनी के बीच सरकार ने चीन के खिलाफ आर्थिक कार्रवाई शुरू कर दी है। सोमवार को आईटी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय ने भारत में प्रचलित चीन के उनसठ ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है, जैसा कि आप देख रहे हो। इनमें TikTok, Helo, WeChat, UC news जैसे प्रमुख ऐप शामिल है। अधिकतर अपन जो ऐप से फ़ोटो खींचते हैं, ब्यूटी प्लस और हेलो, ऐसे बहुत सारे ऐप है जो अपन दैनिक जीवन में यूज करते हैं। दोस्तों, चीन ने अपने देश में गूगल और फेसबुक जैसे बड़ी साइटों को प्रतिबंध लगा रखा है और चीन के ऐप को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आशंका जताई जा रही है। सोमवार को सरकार ने इसी मापदंड पर फैसला लिया कि चीन के 59 ऐप भारत की संप्रभुता, अखंडता और सुरक्षा को लेकर पुनराग्रह रखते थे। ऐसे में सरकार ने आईटी एक्ट के 69 ए सेक्शन के तहत इन 59 ऐप पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। सरकार को इन ऐप के गलत इस्तेमाल को लेकर कई शिकायतें भी मिल रही थी।
सरकार द्वारा इन उनसठ चाइनीज ऐप पर प्रतिबंध लगाया गया है जो इस प्रकार है: TikTok, SHAREit, Kwai, UC browser, Vidu map, Sen, Clash of Kings, DU battery saver, hello, like, U camera makeup, M I community, C M browser, virus cleaner, apps browser, Romi, club factory, news dog, beauty plus, WeChat, UC news, Q Q mail, Weibo, Xender, Q Q music, Q Q news feed, Bigo live, selfie city, mail master और M I video call एक्जोमी, V safe, E S file explorer, Viva video, Mithu और Vigo video, new video status, DU recorder, world height, cache cleaner, DU app studio, DU cleaner, DU browser, Hogo play with new friends, cam scanner, clean master, wonder camera, photo wonder, Q Q player, V mate, sweet selfie, video, V mate, Q Q international, Q Q security centre, Q Q launcher, U video, V fly status video, mobile legends और ड्यू प्राइवेसी। वही अब भारत सरकार ने चीनी ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है। हालांकि चीन के इन उनसठ ऐप पर प्रतिबंध का फैसला ऐसे वक्त में लिया गया है जब कल दोनों देशों के बीच कोर कमांडर स्तर की तीसरे दौर की बैठक लद्दाख के चुशुल में होने जा रही थी। खास बात यह है कि मीटिंग इस बार भारत के बुलावे पर हो रही है। इससे पहले दोनों मीटिंगें चीन के आमंत्रण पर आयोजित की गई थी। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आपकी खुद की प्राइवेसी सिक्योरिटी पासवर्ड को किसी को बताना आपके लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसा कोई सदस्य हो जो आपके घर की हर चीज़ के बारे में जानकारी रखता हो और वो चीज़ किसी और को बता दें तो कितना बुरा प्रभाव पड़ेगा। ऐसा ही भारत सरकार के द्वारा ये कदम उठाया गया है। दोस्तों, ये बहुत सारे ऐसे चीनी ऐप होते हैं जो हमारे प्राइवेसी को लेकर इनके पास डेटा मौजूद रहता है। हम इस पर लॉगिन करते हैं और ये हमारी प्राइवेसी का पता कर।
दोस्तों, भारत सरकार की तरफ से जो शानदार कार्य किया गया है चाइनीज़ ऐप को बैन करके, इससे मैं बहुत खुश हूँ और आशा करता हूँ आप भी खुश होंगे। दोस्तों, इसके ऊपर मेरा एक मन में डायलॉग उत्पन्न हो रहा है, मैं आपको बता देता हूँ, सुना देता हूँ कि चाइनीज़ ऐप हो गए बैन, हम हैं मोदी जी के सबसे बड़े फ़ैन। चाइनीज़ ऐप हो गए बैन, हम हैं मोदी जी के सबसे बड़े फ़ैन। जय हिंद, जय भारत।
पहली बार हमारे चैनल पे आए हो, पहली बार हमारे चैनल को विजिट कर रहे हो तो हमारे वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बेल आइकन है उसे ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मिलती रहे सबसे पहले ऐसे वीडियो की जानकारी।